विनय, सबसे पहले तो यूकेपीएससी की 2021 की एफआरओ परीक्षा में आपको दसवीं रैंक लाने के लिए SAMVEG IAS की तरफ से बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
विनय, जब रिजल्ट आपने देखा तो सबसे पहले कैसा महसूस हुआ?
एक्चुअली जब मैंने रिज़ल्ट देखा तो मैं अपने मित्रों के साथ चाय की दुकान पे बैठा हुआ था।
जी।
तो हम चाय पी रहे थे तो मुझे पीछे से फ़ोन आया किसी का, मेरे कोई मित्र हैं और छोटी छोटे उम्र के भी हैं, कि भाई साहब बधाई है। तो मैंने कहा भाई क्या काई की बधाई है? कि भाई साहब हो गया। तो मैंने कहा क्या हो गया? कि भाई साहब सिलेक्शन हो गया। तो मुझे विश्वास नहीं हुआ। मैंने कहा भाई क्यों मज़े ले रहा है? मैंने कहा क्यों झूठ बोल रहा है? बोले नहीं नहीं आपका सिलेक्शन हो गया। तो उसके बाद अगले पाँच सात मिनट तो मेरे को समझ ही नहीं आया मतलब कि हो गया है क्या हो रहा है। तो मैंने पाँच सात लोगों को फिर अपना रोल नंबर चेक करवाया जो मेरे साथ मेरे मित्रगण थे। तो मेरे को लगा हाँ अब सिलेक्शन हो गया है। तो मतलब एक वो ऐसी फीलिंग थी कि चलो एक लाइफ का एक फ़ेज़ अब पीछे छूटेगा और अब एक लाइफ के नए फ़ेज़ में मैं एंटर करूँगा।
निश्चित ही विनय, ऐसे मौके पर खुशी तो बहुत ज़्यादा होती है, इसके साथ ही वो सारे पल याद आने लगते हैं जब हमने बहुत मेहनत की थी, जब पढ़ने का मन नहीं कर रहा होगा तब भी पढ़ाई की थी और एक फोकस बना करके रखा था। अपने बारे में बताइए, आपकी एजुकेशन कहाँ से हुई है और क्या आपने ग्रेजुएशन में पढ़ाई की है और तैयारी के बारे में आपने कैसे सोचा?
एक्चुअली मेरी जो प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा है एट्थ तक तो मैंने सरस्वती शिशु मंदिर एवं विद्या मंदिर गुप्तकाशी से करी, रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट से हूँ मैं। उसके बाद मैंने नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक गवर्नमेंट इंटर कॉलेज गुप्तकाशी से मैंने अपनी ट्वेल्थ करी। उसके बाद मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी, 2010 में मेरी कंप्लीट हुई, ग्रेटर नोएडा से मैंने करी। 2010 से और कोरोना काल जब पहला लॉकडाउन लगा था उसके जो फर्स्ट मंथ तक था मैं प्राइवेट जॉब में रहा। तैयारी मेरे को करनी थी हमेशा से और मैं थोड़ा-थोड़ा पढ़ता रहता था क्योंकि मेरे मित्रगण तैयारी कर रहे थे यूपीएससी की। मैंने यूपीएससी के एग्ज़ाम भी दिए, वहाँ पे मेरा नहीं हो पाया। तो उस बीच जब आ, मैंने ये इस बीच एसीएफ का एक असिस्टेंट कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट का एक फॉर्म आया था, तो वो मैंने फॉर्म फिल किया था, उसमें मेरा प्रीलिम्स हो गया था। तो मैं यूपीएससी की तैयारी एक बार मेरे को कभी ना कभी करनी थी, वो मैं थोड़ा बहुत पढ़ रहा था। यहाँ पे मेरा प्रीलिम्स जब निकल गया तो मैंने पूरी तरीके से फोकस फिर एसीएफ के एग्ज़ाम पे रख दिया और फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली मेरा उसमें नहीं हो पाया, लेकिन फॉर्चुनेटली यहाँ पे रेंजर के पद 2021 में आ गए। तो जो मैंने वो वहाँ पे पढ़ाई करी थी, वहाँ पे हालांकि मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया, वो चीज़ मेरे को यहाँ पे फ़ायदा देगी और यहाँ पे मेरा सिलेक्शन हो गया।
आपने इससे पहले एसीएफ की परीक्षा दी जहाँ पर आपको सफलता नहीं मिल पाई।
जी। हम्म।
जब पहली बार आप तैयारी करने के लिए आपने सोचा एक प्राइवेट नौकरी कर रहे थे, तो किस तरीके से आपका शुरुआती अप्रोच रहा, ऑप्शनल कैसे आपने उस समय चुना और जीएस की कैसे तैयारी करना शुरू किया, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
एक्चुअली एक मेरे मित्र हैं, वो मेरे ही नाम राशि के हैं, विनय यादव नाम है उनका, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हैं। वो दिल्ली में तैयारी कर रहे थे यूपीएससी की और उन्होंने इंटरव्यू फेस किए थे यूपीएससी के, तो उनसे मैंने इंस्पायर होकर थोड़ा बहुत पढ़ना शुरू कर दिया था। तो जीएस में कभी ना कभी पढ़ रहा था क्योंकि मैं यूपीएससी के प्रीलिम्स दे रहा था। उस बीच 2016 में स्टेट पीसीएस का भी हुआ, उसमें मेरा प्रीलिम्स नहीं हो पाया और बीच में मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाया। लेकिन फिर एसीएफ आया, उसमें 50 नंबर की मैथ्स रीजनिंग थी, इस वजह से मेरी थोड़ा ठीक थी तो मेरा एसीएफ का प्रीलिम्स निकल गया। तो उसके बाद जब प्रीलिम्स निकला तो मेंस में ऑप्शनल का था, तो मैंने पूछा अपने मित्र से जो मेरे नाम राशि के हैं, तो उन्होंने बोला देखो यूपीएससी का जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस होती है वहाँ पे सब लोग फॉरेस्ट्री लेते हैं क्योंकि उसके मटेरियल अवेलेबल है। तो उस उन्होंने मेरे को सजेस्ट किया कि आप एक ऑप्शनल तो फॉरेस्ट्री लो, दूसरा ऑप्शनल फिर मेरे को लगा, हालांकि मैंने सिलेबस नहीं देखा था पर मुझे लगा एनवायरनमेंट आसान होगा, तो मैंने इसलिए दूसरा बिना सिलेबस देखे आसान का सोच के मैंने एनवायरनमेंट ले लिया। तो जीएस में किसी ना किसी रूप में पढ़ रहा था, फॉरेस्ट्री मेरे मित्र ने मुझे सजेस्ट करी और एनवायरनमेंट मैंने ये सोच के ले लिया कि आसान होगा, हालांकि आसान नहीं था पर मैंने ये सोच के लिया। और बाकी दो सब्जेक्ट तो कॉमन सभी के लिए थे उसमें।
तो अगर हम एसीएफ की बात करें, उसके बाद आपने एफआरओ की परीक्षा दी, इस पूरे दोनों एग्ज़ाम को एक प्रोसेस मान लेते हैं।
हम्म,
शुरुआत की कुछ गलतियां रहीं लेकिन आपको यहाँ पर एक बहुत अच्छी सफलता मिली।
हम्म।
ऑप्शनल की तैयारी आपने कैसे की?
देखिए ऑप्शनल में मैंने दोनों ऑप्शनल में एक जैसा अप्रोच रखा। एक जैसा अप्रोच क्या रखा, जैसे मैं फॉरेस्ट्री का बताता हूँ। एक तो मैंने रिसोर्सेज रखे बहुत कम। मेरा जो पहला रिसोर्स था वो था सिलेबस, मेरा जो दूसरा रिसोर्स था वो था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और तीसरा जो मेरा रिसोर्स था फॉरेस्ट्री में जैसे एक बुक आती है वो आईएफएस सर हैं उनकी बुक, और एक ऋषभ गुप्ता एक आईएफएस के टॉपर हैं, उनके शॉर्ट फॉर्मेट में नोट्स थे। तो मैंने पहले हर एक टॉपिक लिखा, उस टॉपिक के अंदर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं जो फॉरेस्ट्री के, वो क्वेश्चन लिखे। उस टॉपिक में एक टॉपिक के अंदर दो तीन वेरिएशन के क्वेश्चन आए हुए थे, मैंने वो क्वेश्चन लिखे। उसके बाद ये क्वेश्चन सारे टॉपिक के लिखने में मुझे लगभग दो से तीन दिन लगे। उसके बाद मैंने वो जो मेरे पास बुक एक और नोट्स थे उसको तीन चार दिन में फटाफट एक बार पढ़ के देखा बेसिक समझ लेने के लिए। फिर मैंने पहले जो वो क्वेश्चन थे जो मैंने लिख लिए थे हर टॉपिक के, उनके मैंने आंसर बनाए।
देख करके किताब से और जो मेरे पास नोट्स थे आंसर बनाए। और ऐसे करके मेरे पे माना 200 टॉपिक थे तो 200 में माना मेरे पास तीन तीन सौ क्वेश्चन आ गए। वो 300 क्वेश्चन मैंने लिख लिए एक एक पन्ने के आंसर बनाए। उन आंसर्स को मैंने कम से कम हर एक आंसर को पाँच छः बार, पाँच छः बार लिखा। वो मेरा बेसिक एक पूरा नोट्स तैयार हो गया मेरे लिए। उसके बाद मैंने उसमें जो भी करंट अफेयर ऐड करना था, जो भी डायग्राम ऐड करना था, वो सब मैंने उसमें ऐड किया। तो और यही अप्रोच जो है मैंने एनवायरनमेंट में रखी। टॉपिक उठाया, उस पर पुराने क्वेश्चन ढूंढे, उन पे आंसर लिखे, उन आंसर को बार बार लिखा और उसमें मुझे लगा कि अब क्वेश्चन ऐड कर, वो डायग्राम ऐड करने हैं या कोई करंट ऐड करना है, फिर वो मैं करता गया। मतलब मैंने ऐसे बुक बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ी, कुछ ना कुछ, क्योंकि ऐसा होता है जब कोई भी व्यक्ति ग्रेजुएशन किया होता है तो उसको कुछ ना कुछ बेसिक नॉलेज होता है। एनवायरनमेंट मैंने यूपीएससी में पढ़ी थी, वो बेसिक नॉलेज थोड़ा बहुत था, जो नहीं आता था वो इंटरनेट से सर्च करके वो रखा। तो कुल मिला के सिलेबस देखा, क्वेश्चन निकाले, उन क्वेश्चंस को आंसर बनाया उन क्वेश्चन के, और उसी को मैंने बार बार रिवीजन किया।
आप का कहने का मतलब है कि आपका सिलेबस ओरिएंटेड अप्रोच रहा जिससे आपने तैयारी को निश्चित समय में, तो आप प्रीलिम्स का रिजल्ट आने से मेंस तक का जो समय होता है एक लिमिटेड समय होता है और इसमें आपको सिलेबस को ख़त्म भी करना है और राइटिंग प्रैक्टिस भी इस तरीके से करनी है कि एक अच्छा आंसर लिख सकें और एग्ज़ाम के निश्चित समय में लिख सकें।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी। हम्म।
तो क्या आप डेली एक शेड्यूल बनाते थे या टॉपिक ओरिएंटेड अप्रोच था आपका?
जैसा मैंने बताया कि मैंने ऑलरेडी दो तीन क्वेश्चन निकाले हुए थे हर टॉपिक पे, उनको मैंने क्वेश्चन का आंसर लिखा था और वही चीज़ मैंने बार बार पढ़ी, तो एक बेसिक आंसर फॉर्मेट तो मेरा बन रहा था। उसके बाद जब एसीएफ के टाइम की मैं बताऊं तो मैंने SAMVEG IAS की टेस्ट सीरीज उस समय ज्वाइन करी थी। सर ने एनवायरनमेंट का पूरा टेस्ट सीरीज कराई थी, साथ में जीएस, इंग्लिश और आपका हिंदी के पेपर करवाए थे। तो उसके बाद जो मेरी कमियां थी वो SAMVEG IAS में मैं आया तो सर ने मेरे को बताया कि आप ये थोड़ा सा और चीज़ें एक्स्ट्रा उसमें ऐड कर सकते हो। तो वो बेसिक आंसर फॉर्मेट में मैं लिख रहा था, कोई मैंने अलग से कोई घर पे नहीं लिखे आंसर, वो जो मैंने आंसर बनाए हुए थे उसी में जो संवेग से मुझे इनपुट मिला, क्योंकि मैं यहाँ टेस्ट सीरीज दे रहा था। मैंने पीसीएस की भी यहाँ से दी है, अदर चीज़ों की भी टेस्ट सीरीज मैंने यहाँ से दी है। तो वो जो सर ने ऐड करवाया वो चीज़, मतलब मैंने अलग से घर में डेली वाला कोई काम नहीं किया।
इसके बाद जब आपका मेंस का रिजल्ट आया होगा तो निश्चित ही थोड़ी राहत मिलती है कि एक और पड़ाव पार हो गया है। इंटरव्यू की तैयारी का आपका अप्रोच क्या रहा था?
देखिए, इंटरव्यू की तैयारी का मेरे को बहुत ज़्यादा आइडिया था नहीं पहले से, तो अब मेरे को ये भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या पढ़ूँ क्या ना पढ़ूँ। तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे ओरिएंटेशन क्लास हुई थी संवेग में, तो सबसे पहले आके मैंने वो दो दिन की ओरिएंटेशन क्लास ज्वाइन करी सर की, ये समझने के लिए कि मेरे को पढ़ना क्या है। तो सर ने जो एक चीज़ बोली कि ये टेक्निकल सब्जेक्ट होते हैं, मतलब ऑप्शनल हैं सबके, तो वो टेक्निकल पूछेंगे, तो अपने जो आपके ऑप्शनल हैं उनको थोड़ा-थोड़ा आप पढ़ो। तो एक तो मैंने थोड़ा-थोड़ा अपना वो पढ़ता रहा। दूसरा, मैंने जीएस के जो करंट में जो टॉपिक चल रहे थे, माना इसराइल की वॉर चल रही है या कुछ भी हो रहा है देश में, तो उनके मैं वीडियोस कोई भी एक ऑनलाइन मैंने एक यूट्यूब पे चैनल पकड़ लिया था, अपनी पाठशाला एक चैनल है, वो डेली लेटेस्ट टॉपिक जो होते हैं उन पे अपना पंद्रह बीस मिनट का एक टॉपिक वो अपलोड करते हैं, तो मैं डेली उसको देखता था। इसके अलावा जो पुराने इंटरव्यू कुछ फॉरेस्ट सर्विस में सेलेक्टेड जो बच्चे हैं, वो इंटरव्यू मैंने थोड़ा सा देखे थे कि किस तरीके से वो क्वेश्चंस को अप्रोच कर रहे हैं। तो यहाँ से मेरे को जो SAMVEG IAS से जो भी मेरे को बताया गया कि इस तरीके से आप पढ़ें, उसके अलावा मैंने करंट जीएस में जो भी टॉपिक चल रहे थे वो देखे और पुराने टॉपर्स के थोड़ा सा इंटरव्यू देखे कि किस तरीके से वो चीज़ों को अप्रोच कर रहे हैं।
सफलता की इस पूरी जर्नी में SAMVEG IAS के साथ आपका अनुभव कैसा रहा, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
देखिए, अगर मैं इनको शब्दों में बताना चाहूँ SAMVEG IAS के योगदान को, तो मुझे लगता है कि मेरे पास वो शब्द नहीं है thank you करने के लिए SAMVEG IAS के लिए, क्योंकि मैं देखिए एसीएफ के टाइम जुड़ा, उसके बाद मैंने हाई कोर्ट एआरओ दिया, उसमें मैं फाइनल टाइपिंग पूरी नहीं कर पाया। उसके बाद मैंने प्रीलिम्स की बहुत सारी यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ करी, मैंने यहाँ पे इन्वायरमेंट साइंस पढ़ी, और उसके बाद फिर अपर पीसीएस के भी मैंने यहाँ पे मेंस लिखे हैं, टेस्ट सीरीज़ लिखी है। फिर मैंने इस एग्ज़ाम के लिए भी यहाँ पे वो लिखी है। और मतलब कुल मिला के ये है कि मैंने लगभग अपने तैयार पढ़ाई में कर रहा था, लेकिन एक जो निश्चित होता है कि अब आप इस बाउंड्री के अंदर रह के, क्योंकि होता क्या आप बहुत ज़्यादा पढ़ोगे तो भी चीज़ें बिखर जाती हैं, तो मेरी तैयारी को जो एक निश्चित शेप दिया है वो निश्चित शेप मेरे को यहाँ SAMVEG IAS में आके मिला है। और मैं कुछ एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि कुछ लोग होते हैं जिनको गुरुओं की आवश्यकता होती है, तो मैं वो व्यक्ति हूँ जिसको एक गाइडेंस की ज़रूरत होती है, हमेशा से फील होती है। तो वो जो गाइडेंस मिला मुझे कि अब मेरे को लगा कि हाँ मैं सही जगह पे हूँ, सही हाथों में, और जो अप्रोच मेरी जा रही है, जो गाइडेंस मिल रही है वो सही है। तो मतलब मैं बहुत ज़्यादा योगदान मेरी सफलता में SAMVEG IAS का रहा
बहुत सारे कैंडिडेट्स जो भविष्य में आने वाली परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं वो आपको सुन रहे होंगे। निश्चित ही असफलताओं से निकल करके हम सफलता की ओर जाते हैं और और वो जो सफलता मिलती है उसका अनुभव बहुत अलग होता है। क्या कहना चाहेंगे जो कैंडिडेट्स भविष्य में तैयारी कर रहे हैं, भविष्य के एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं उनसे?
है। देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि एक बहुत फाइन लाइन होती है, उस फाइन लाइन के आप इधर चले जाते हैं तो आप सफल कहलाते हैं, उस फाइन लाइन के आप इधर होते हैं तो असफल कहलाते हैं। जो कैंडिडेट थोड़ा बहुत मार्क्स से जुड़ रुकता है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसको नहीं आता है।
उसको भी हो सकता है मेरे से ज़्यादा ही आता हो, या रैंक वन है रैंक टू है उससे ज़्यादा ही आता हो, पर थोड़ा सा क्या हो जाता है कि हो सकता है कहीं गाइडेंस की कमी होती है, या किसी भी रूप में आदमी को पता होता है कि मैं यहाँ पे लैक कर रहा हूँ, है ना, या उसका प्रीलिम्स नहीं निकला निकल रहा होता है। तो आदमी को ये देखना होता है कि आप कहाँ, आप आंसर राइटिंग में आपको दिक्कत हो रही है, या आप प्रीलिम्स में स्कोर नहीं कर पा रहे हो, या पर्टिकुलर जीएस वाले पोर्शन में आप कमज़ोर हो रहे हो, तो आप वो कमजोरियाँ देखो अपनी और उन कमजोरियों पे काम करो, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है कि अपना माइंडसेट पॉजिटिव रखो। किस रूप में? सपोज मैं पढ़ाई कर रहा हूँ और मेरे को ये लग रहा है कि यार ये चीज़ मेरे लिए ठीक है, ये अप्रोच मेरे लिए ठीक है, हो सकता है वो गलत हो, लेकिन थोड़ा सा भरोसा रखो कि हाँ मैं ये चीज़ कर रहा हूँ और सोच समझ के और डेडिकेशन के साथ कर रहा हूँ, तो शायद मैं सही कर रहा हूँ। तो एक तो ये देखो कि आपकी कमियाँ क्या हैं, उन कमियों पे काम करो। और दूसरी चीज़ आप ये देखो कि जो मैं चीज़ कर रहा हूँ क्या मेरे को गाइडेंस की ज़रूरत है, क्या मेरे को गाइडेंस की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है गाइडेंस की ज़रूरत है तो कहीं ना कहीं बात करो उन चीज़ों को, और जो सीख गए हैं, जो मतलब सेलेक्ट हो गए हैं, उनसे पूछो कि क्या कमियां हो सकती है और मैं इनको कैसे दूर कर सकता हूँ।
विनय, अंत में एक बार फिर से बधाई एफआरओ की इस परीक्षा में आपकी शानदार सफलता के लिए।
Thank you very much,
SAMVEG IAS आपको भविष्य के लिए खूब सारी शुभकामनाएं।
thank you very much.